Welcome to LearnTogether. मैं हूं संजना और हम लोग देख रहे हैं बिहार प्राथमिक विद्यालय अध्यापक भर्ती परीक्षा के प्रैक्टिस सेट को। तो इसके पहले हम लोग पांच प्रैक्टिस सेट बना चुके हैं, ये छठा नंबर का प्रैक्टिस सेट है। तो अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। आते हैं अपने प्रश्न पर, भारत में जीएसटी कब लागू हुआ? यहाँ पर हमारा सवाल क्या है कि भारत में जीएसटी कब लागू हुआ? तो right answer is option number A, एक जुलाई 2017 को भारत में जीएसटी लागू हुआ। अजंता की गुफाएं स्थित है, तो अजंता की जो गुफा है वो कहाँ पर स्थित है? तो अजंता की गुफा महाराष्ट्र में स्थित है। कहाँ पर? तो महाराष्ट्र में स्थित है। Right answer option A. Bharat सरकार को कानूनी विषयों पर कौन परामर्श देता है? तो कानूनी विषयों पर भारत सरकार को अटॉर्नी जनरल जो है ये परामर्श देता है। Right answer option A. उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या की वृद्धि करने की शक्ति किसके पास होती है? तो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि जो है ये संसद के द्वारा किया जा सकता है। Right answer option C. निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में पोलो खेल की उत्पत्ति हुई? तो पोलो खेल की उत्पत्ति किस भारतीय राज्य में हुई? तो मणिपुर में हुई। Right answer is option number C. Beri beri रोग होता है किस विटामिन की कमी से? तो बेरी बेरी रोग जो है ये विटामिन बी वन की कमी से होता है। Right answer option A. Thyroid hormone की न्यूनता से होता है, तो थायराइड हार्मोन की न्यूनता से गलगंड होता है। Right answer option B. घरेलू मक्खी के कारण होते हैं, तो घरेलू मक्खी के कारण कौन सा रोग होता है? तो हैजा रोग होता है। Right answer option B. निम्नलिखित में से किसे फॉलिंग गैस कहा जाता है? तो किसे फॉलिंग गैस कहा जाता है? Right answer option number C, N two O. Jyotipunj पुस्तक के लेखक हैं, ज्योतिपुंज पुस्तक के लेखक जो हैं ये नरेंद्र मोदी है। Right answer option B. बौद्ध स्मारक चौखंडी स्तूप भारत के किस राज्य में स्थित है? Right answer is option number B, Uttar Pradesh में स्थित है। क्रिसिल क्या है? क्रिसिल क्या है? तो रेटिंग एजेंसी है CRISIL. Right option is option number D. Poona pact किसके किसके मध्य हुआ था? किस किसके मध्य हुआ था पूना पैक्ट? तो right answer option number D, Gandhi ji और अंबेडकर के बीच हुआ था। ऐतिहासिक स्मारक तलातल घर निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में स्थित है? Right answer option B, Assam में स्थित है। शीर्षक यहाँ पर क्या बोल रहा है कि शीर्षक the legend of Lakshmi Prasad पुस्तक निम्नलिखित में से किस लेखक द्वारा लिखी गई है? The legend of Lakshmi Prasad पुस्तक जो है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो ट्विंकल खन्ना के द्वारा लिखी गई है। Right answer option C.
बैंकों द्वारा लाए गए निम्नलिखित में से किस भुगतान उपाय को प्लास्टिक मुद्रा के नाम से जाना जाता है? Right answer option number B, credit card को। आईआरडीपी का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो आईआरडीपी का मुख्य उद्देश्य जो है तो ये ग्रामीण विकास व निर्धनता निवारण है। राइट आंसर ऑप्शन डी। सापेक्ष निर्धनता का अर्थ है, सापेक्ष निर्धनता का क्या अर्थ है? तो आर्थिक असमानता जो है ये सापेक्ष निर्धनता का अर्थ है। Right answer option D. Losong निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य का त्योहार है? तो लोसोंग जो है ये सिक्किम का त्योहार है। Right answer option C. Great man made river किस देश में स्थित है? ग्रेट मैन मेड रिवर किस देश में स्थित है? तो ये लीबिया में स्थित है। Right answer option A. उच्च शिक्षा का केंद्र वलभी स्थित था। उच्च शिक्षा का केंद्र वलभी जो है ये गुजरात राज्य में स्थित था। Right answer option A. Bihar राज्य की मुख्य नगद फसल कौन सी है? तो बिहार राज्य की मुख्य नगद फसल जो है ये गन्ना है। राइट आंसर ऑप्शन सी। भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? तो मौलिक अधिकार जो प्रदान किया गया है तो right answer option number C, अनुच्छेद 12 से लेके 35 तक। टमाटर में कौन सा अम्ल मौजूद होता है? कौन सा एसिड होता है टमाटर में? तो टमाटर में ऑक्सीलीड एसिड होता है। कौन सा ऑक्सीलीड एसिड पाया जाता है? Right answer. निम्नलिखित में से कौन सा जानवर स्तनपायी है? स्तनपायी जानवर इनमें से व्हेल है। Right answer option D. Thomas Alva Edison ने आविष्कार किया। थॉमस अल्वा एडिसन ने बिजली के बल्ब का आविष्कार किया था। Right answer option A. Bharat सरकार ने राष्ट्रगान को कब अधिकृत किया था? तो राष्ट्रगान को भारत सरकार के द्वारा कब अधिकृत किया गया था? तो इसमें हम लोग देखेंगे कि right answer is option number B, 24 जनवरी 1950 को। कब? तो 24 जनवरी 1950 को। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक आर्मी का गठन किसने किया था? तो Hindustan republic socialist republic army का गठन चंद्रशेखर आजाद के द्वारा किया गया था। राइट आंसर ऑप्शन बी। उच्चतम न्यायालय में भारत की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन बनी थी? तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि right answer option number D. Right answer कौन सा हो जाएगा? Option number D, M Fatima Bibi.
सूर्य से उत्सर्जित, क्या बोल रहा है यहाँ पर? तो बोल रहा है सूर्य से उत्सर्जित पराबैंगनी किरणों को कौन सी गैस रोकती है? तो right answer is option number A, ozone gas रोकती है। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड के परिणाम में वृद्धि के कारण है, तो ताप बढ़ेगा, तो कार्बन डाइऑक्साइड के बढ़ने के कारण ताप बढ़ेगा। Right answer option A. निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी चमगादड़ के कारण होती है? तो चमगादड़ के कारण इबोला होता है। Right answer option C. हरित क्रांति का उत्प्रेरक कौन है? हरित क्रांति का उत्प्रेरक है संकरित बीज। Right answer option B. पंचायती राज व्यवस्था को सर्वप्रथम किस राज्य में लागू किया गया था? तो right answer option number D, Rajasthan में लागू किया गया। सिंधु घाटी लिपि की सूचना स्रोत ज्ञात होती है, तो सिंधु घाटी लिपि की सूचना स्रोत जो है ये मुहरों से प्राप्त होती है। Right answer option B. Theyyam निम्नलिखित में से किस राज्य का लोकप्रिय नृत्य है? तो थेयम जो है ये केरल का लोकप्रिय नृत्य है। Right answer option C. विश्व में सबसे बड़ा पेय जलाशय कहाँ स्थित है? तो विश्व का सबसे बड़ा पेय जलाशय सऊदी अरब में स्थित है। Right answer is option A. निम्नलिखित में से श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो volleyball. Right answer is option A, volleyball. कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी है, तो कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी जो है वो काली मिट्टी होगी। Right answer option A. अदरक का कौन सा हिस्सा खाया जाता है? राइट आंसर ऑप्शन ए, तना खाया जाता है। स्टेनलेस स्टील बनाने में लोहा के साथ कौन सी धातु मिलाई जाती है? तो right answer is option number B, nickel मिलाई जाती है। निम्नलिखित में से ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक कौन है? तो ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक समुद्र का पानी है। Right answer option B. LPG में कौन सा गंधीय पदार्थ प्रयोग होता है? तो एलपीजी में एथिल मरकेप्ट जो है ये गंधीय पदार्थ प्रयोग होता है। Right answer option A. निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? Right answer option number B, चावल बिहार। दिए गए विकल्पों में से कौन सी बीमारी सुअर से फैलती है? तो स्वाइन फ्लू जो है ये सुअर से फैलती है। Right answer option D. निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन ब्लड क्लॉटिंग में सहायक होता है? तो right answer is option number D, vitamin K. निम्नांकित में से कौन सा मानव के लिए उपयोगी है? तो केंचुआ जो है ये मानव के लिए उपयोगी है। Right answer option B. अंतरिक्ष से अतिरिक्त अंतरिक्ष से अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग कैसा दिखाई पड़ता है? Right answer option number C, काला दिखाई पड़ता है। निम्नलिखित में से पल्लव राजवंश की राजधानी कौन सी है? तो right answer is option number C, Kanchipuram.
धूपगढ़ चोटी भारत के किस राज्य में स्थित है? तो धूपगढ़ चोटी जो है वो भारत के मध्य प्रदेश में स्थित है। Right answer option B. वनों से हमें कैसे सहायता मिलती है? तो मिट्टी के कटाव को रोकने में मदद मिलती है, बाढ़ रोकने में मदद मिलती है, वर्षा में वृद्धि होती है। तो इस प्रकार से उपरोक्त सभी हो जाएगा। Right answer option D. सातवीं शताब्दी के प्रारंभ के साथ थानेश्वर और कन्नौज के सिंहासन पर कौन विराजमान हुआ? Right answer option number D, Harshavardhana. निम्नलिखित में से कौन दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है? दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी है। Right answer option A. भारतीय इतिहास क्या देख रहे हैं हम लोग? तो यहाँ पे देख रहे हैं भारतीय इतिहास के मध्यकाल के कवि तुलसीदास जी रामचरितमानस को किस भाषा में लिखे थे? तो right answer option number B, Awadhi भाषा में लिखे थे। एफएम रेडियो को पेटेंट किसने कराया था? तो एफएम रेडियो को एडविच एच आर्मस्ट्रॉन्ग ने पेटेंट कराया था। Right answer option C. खाद्यान्नों के भंडारण के दौरान ऊष्मा के उत्पादन का कारण है? तो right answer is option number D, नमी की अधिकता और कवक वृद्धि। नम, नमी की अधिकता और कवक वृद्धि। Hi I am a Hindu पुस्तक के लेखक कौन है? तो right answer is option number D, Shashi Tharoor. Mudra Rakshas किसके, किसने लिखा? तो मुद्रा राक्षस किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा विशाख दत्त। बैंकिंग शब्दावली में एसएलआर शब्द का अर्थ है, तो एसएलआर शब्द का क्या अर्थ है? तो स्टेचुअरी लिक्विडिटी रेशियो। तो right answer is option number A. विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो right answer is option number A, Geneva. पृथ्वी की भूपर्पटी पर सर्वाधिक उपलब्ध धातु कौन सी है? तो right answer option A, silicon. निम्नलिखित में से कौन सा संश्लिष्ट रेशा नहीं है? Right answer option number C, रुई। कानपुर स्थित है, तो कानपुर कहाँ स्थित है? तो गंगा नदी पर कानपुर स्थित है। Right option. भारत में हरित क्रांति किस मामले में सर्वाधिक सफल रही? तो भारत में हरित क्रांति गेहूं और चावल के क्षेत्र में सर्वाधिक सफल रही। Right answer option C. Pir Panjal पर्वत श्रेणी की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? पीर पंजाल पर्वत श्रेणी की सर्वोच्च चोटी इंद्रासन है। Right answer option C. Africa Kilimanjaro का सर्वोच्च पर्वत शिखर किस देश में स्थित है? तो right answer option number D, Tanzania में स्थित है। किस वर्ष से बलवंत राय मेहता कमेटी की सिफारिशों के आधार पर विभिन्न राज्यों में नया पंचायती राज कानून लागू होना शुरू हुआ? Right answer option number D, 1965।
वह कौन सी प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत कोई भी जाति, जनजाति या समूह से उच्च जाति के रीति रिवाजों, कर्मकांडों, विचारधारा और मूल्यों को अपनाकर समाज में अपनी जातीय स्थिति को ऊपर उठाने का प्रयास करती है? तो राइट आंसर इसमें हो जाए ऑप्शन बी, सांस्कृतिकरण। सांस्कृतिकरण राइट आंसर ऑप्शन बी। मछली में मौजूद राइबोफ्लेविन को डैश के रूप में भी जाना जाता है। Right answer option number C, vitamin B two के रूप में भी जाना जाता है। पृथ्वी के वायुमंडल की किस परत में ओजोन परत पाई जाती है? तो पृथ्वी के वायुमंडल के समताप मंडल में ओजोन परत पाई जाती है। लक्षद्वीप का मिनिकॉय द्वीप भारत के किस पड़ोसी देश का हिस्सा है? Right answer option number D, Maldives का हिस्सा है। सत्रिया भारत के किस राज्य का एक पारंपरिक हिंदू शास्त्रीय नृत्य है? तो right answer option number D, Assam. 2006 का 2006 का मालेगांव बम विस्फोट कांड उदाहरण है सांप्रदायिकता का। तो right answer option number C. Sundarban delta बनता है तो सुंदरवन का जो डेल्टा है वो गंगा नदी में बनता है। राइट आंसर ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस राज्य में दुधवा नेशनल पार्क स्थित है? दुधवा नेशनल पार्क जो है ये किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि right answer option number A Uttar Pradesh में स्थित है। चलवासी कृषि निम्नलिखित राज्यों के पहाड़ी क्षेत्रों की एक मुख्य समस्या है। Right answer option number A Assam तथा बिहार की। भारतीय अर्थव्यवस्था में निम्न क्षेत्रों में से कौन सा पूर्णतः निजी क्षेत्र है? Right answer option number A कृषि। संविधान के किस अनुच्छेद में जनजातियों के लिए नौकरियों में आरक्षण का प्रावधान है? Right answer option number A 335। Bharat में किस वर्ष समेकित बाल विकास सेवा कार्यक्रम प्रारंभ किया गया? Right answer option number A 1975 में। सीसा भौतिकी के किस सिद्धांत का उदाहरण है? तो सीसा भौतिकी के बल का उदाहरण है। Right answer is option number A. तो इसी प्रकार से हमारे और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के साथ में बने रहें। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।